Hello guys, welcome to NCERT zone. इस वीडियो में हम बात करेंगे computer सीरीज़ के सेकंड चैप्टर की। इससे पहले हम तीन वीडियोस डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें से सबसे पहले वीडियो में हमने डिस्कस कर आ, किया था fundamentals of computer. उसके बाद दो वीडियोस में हमने उस पर बेस्ड क्वेश्चंस किए थे जो कि MCQ फॉर्म में थे। इस वीडियो में हम सेकंड चैप्टर को शुरू करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Components of computer system. तो इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, तो पढ़ेंगे कि क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं जिनसे मिलकर के एक computer सिस्टम तैयार होता है, बनता है और फंक्शन करता है। तो देखिए, कोई भी जो computer सिस्टम होगा उनमें चार बेसिक यूनिट्स तो होंगे ही होंगे। जैसे इनपुट यूनिट हो गया, storage unit, central processing unit जिसको cpu कहते हैं, एंड output unit. तो ये चार बेसिक कंपोनेंट्स हैं जिनसे computer बनता है। तो बेसिक इनपुट्स क्या-क्या हो गया, input, storage, central processing unit यानी कि cpu और output unit. तो ये चार बेसिक यूनिट्स हो गए। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की अगर बात करें तो ये दो चीज़ों से मिलके बना होता है। cpu दो चीज़ों से मिलके बना होता है, एक होता है alu जिसको कहते हैं अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, और दूसरा होता है cu जिसको कहते हैं control unit. इन सबको एक एक करके हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या मेजर फंक्शंस हैं जो कि एक computer करता है। तो फाइव मेजर फंक्शंस है जो जो कि एक computer करता है। वे तो वैसे तो बहुत सारे काम हैं, लेकिन फाइव मेजर यहाँ पे कंपोनेंट्स हम देख लेते हैं। पहला है डेटा या जो भी इंस्ट्रक्शंस computer को मिलता है उसको वो एक्सेप्ट करते हैं। तो जब वो डेटा और इनपुट्स को एक्सेप्ट सॉरी डेटा और इंस्ट्रक्शंस को एक्सेप्ट करते हैं उसको कहते हैं इनपुट, ठीक है। उसके बाद वो जो जो भी इंस्ट्रक्शंस या फिर जो भी डेटा उनको दिया जाता है यानी कि computer में डाला जाता है, इनपुट किया जाता है, उसको वो स्टोर करते हैं। ये कहाँ जाता है, स्टोरेज यूनिट में जाता है, क्लियर है। उसके बाद वो उसको प्रोसेस करते हैं, किसके मदद से, cpu के मदद से। उसमें alu हो गया यानी कि अरिथमेटिक लॉजिक की अरिथमेटिकल लॉजिक यूनिट और control unit, इन सब की मदद से क्या होता है, प्रोसेसिंग का काम होता है। Then control होता है, मतलब control unit के मदद से computer के अंदर में ही जो प्रोसेसिंग हो रहा होता है उसको कंट्रोल किया जाता है। उसके बाद फाइनली रिजल्ट निकल के आता है, इंफॉर्मेशन निकल के आता है, जिसे हम कहते हैं आउटपुट। तो यहाँ तक जो भी चीज़ें थी I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए, इस डायग्राम के मदद से आपको पता चल जाएगा कि, कि किस तरीके से काम होता है computer के अंदर। इनपुट हमने डाला, उसके बाद इनपुट गया, मेमोरी में स्टोर हो गया, क्लियर है। देन मेमोरी में स्टोर हो गया किस चीज़ से पहले, प्रोसेसिंग होने से पहले। अब जो प्रोसेसर, हमारे प्रोसेसर्स होते हैं, जो यूनिट होता है, cpu हो गया, alu हो गया, ये क्या करता है, इस स्टोरेज से जो भी इनपुट डाला गया है उसको लेता है और प्रोसेसिंग का काम करता है। देन प्रोसेसिंग का काम हो रहा होता है, उसको कंट्रोल करता है हमारा control unit, और फाइनली जो हमारा निकल के आता है रिजल्ट उसको कहते हैं आउटपुट। ठीक है, तो ये चार मेन कंपोनेंट्स है जिस पे बेस्ड होता है computer, और इन्हीं चार मेन कंपोनेंट्स के मदद से जो भी फंक्शंस है computer वो करता है। क्लियर है। चलिए, आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। आगे है basic component of computer system, देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहला इनपुट यूनिट की हम बात करेंगे। तो इनपुट यूनिट की अगर बात करें तो डेटा और इंस्ट्रक्शंस वो एंटर किया जाना चाहिए। अगर आप चाहते हैं computer से काम करना, computer से कुछ इन्फॉर्मेशन निकालना, तो सबसे पहले आपको डेटा या फिर इंस्ट्रक्शंस को computer सिस्टम में एंटर करना पड़ेगा। ठीक है, बिफोर एनी कंप्यूटेशन। तो जब भी कुछ आप कैलकुलेशन करना चाहते हैं या कंप्यूटेशन करना चाहते हैं तो सबसे पहले इनपुट आप डालिए वहाँ पे। ओके, उसके बाद तो इनपुट यूनिट की अगर बात करें तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को कनेक्ट करता है सिस्टम से। ठीक है, जैसे आप अपने सिस्टम में कुछ टाइप करते हैं, कुछ वर्ड पे काम करते हैं या पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे काम करते हैं, तो आप क्या डालते हो, आप टाइप करते हो ना, तो उसी को हम कह सकते हैं कि आप इनपुट उसमें डाल रहे हो ताकि आप आउटपुट ले सको। क्लियर है। तो इनपुट यूनिट का ये काम होता है। It accepts the list of instructions and data from the outside world. Outside world का मतलब है कि हम, हमारे जैसे लोग, हम आउटसाइड वर्ल्ड में ही रह रहे हैं, computer के बाहर रह रहे हैं, तो हम खुद से क्या करते हैं, computer में कुछ चीज़ें फीड करते हैं, एंटर करते हैं, जिसको यूज़ करता है computer आगे प्रोसेसिंग के लिए। उसके बाद क्या होता है, ये जो हम इन्फॉर्मेशन वहाँ पे फीड करते हैं, computer में देते हैं, computer उसको एक्सेप्ट करती है, इनपुट यूनिट उसको एक्सेप्ट करती है। कैसे एक्सेप्ट करती है, तो एक्सेप्टेबल फॉर्मेट में करती है। देखिए, हमारा लैंग्वेज कुछ और है और computer जो काम करता है वो लैंग्वेज कुछ और है, तो हम कह सकते हैं कि बाइनरी सिस्टम पे computer काम करता है। तो बाइनरी सिस्टम, हम जब भी कुछ टाइप करते हैं तो computer वो अपने हिसाब से, अपने कन्वीनियंट के हिसाब से जो लैंग्वेज उसको आती है उस चीज़ में कन्वर्ट कर लेता है उसको और एक्सेप्ट कर लेता है। क्लियर है।
देन वो जो एक्सेप्ट करता है और कन्वर्ट करता है इंस्ट्रक्शंस को, उसको वो डेटा के फॉर्म में किसे आगे दे देता है, फर्दर वो प्रोसेसिंग के लिए भेज देता है। कहाँ पे? cpu के पास। चलिए आगे बात करते हैं। ये बात हमने कर ली इनपुट यूनिट की। अब हम बात कर लेते हैं आउटपुट यूनिट की। तो इनपुट यूनिट आपको समझ में आया ना कि एक्सटर्नल डेटा को हम computer में फीड करते हैं, इनपुट यूनिट उसी को कहते हैं। और input device बहुत सारे आते हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आउटपुट यूनिट का काम क्या है? तो आउटपुट यूनिट का काम है जो भी इनपुट यूनिट ने उसे डेटा कन्वर्ट करके दिया है, प्रोसेसर के प्रोसेसिंग होने के बाद रिजल्ट लाना, ठीक है, जो भी रिजल्ट है उसको डिक्लेयर करना, ये काम है आउटपुट यूनिट का। ये क्या करता है? सप्लाई करता है इंफॉर्मेशन को और रिजल्ट को, किसको? आउटसाइड वर्ल्ड को। देखिए इनपुट यूनिट क्या करता था? आउटसाइड वर्ल्ड से इंफॉर्मेशन लेता था, और आउटपुट यूनिट क्या कर रहा है? इंफॉर्मेशन दे रहा है आउटसाइड वर्ल्ड को। तो दोनों का उल्टा काम है, इनपुट का लेना काम है और आउटपुट का देना काम है, इतना याद रखिए। तो हम कह सकते हैं कि आउटपुट यूनिट का भी सेम काम है। आउटपुट यूनिट भी एक लिंक के तरह काम करती है computer और आउटसाइड वर्ल्ड के बीच में। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनपुट यूनिट हमसे डेटा लेता है और आउटपुट यूनिट हमको डेटा देता है। क्लियर है? चलिए अब कम, computer काम कैसे करता है? तो computer जो सिस्टम है वो काम करता है बाइनरी कोड पे, ठीक है। computer का लैंग्वेज है बाइनरी कोड। तो जो कुछ भी हम इंफॉर्मेशन फीड करते हैं computer में, computer उसको बाइनरी कोड में क्रैक करता है और एक्सेप्ट करता है डेटा को, ताकि computer रीड कर सके, है ना। हम हिंदी इंग्लिश रीड कर लेते हैं, computer हिंदी इंग्लिश रीड नहीं करता, computer कोड्स को रीड करता है, तो वो कोड के फॉर्म में लैंग्वेज को एक्सेप्ट करता है। क्लियर है? और ये काम जो किया जाता है किसके द्वारा एकम्प्लिश किया जाता है? आउटपुट इंटरफेस के द्वारा किया जाता है। अब आउटपुट यूनिट क्या क्या है? Following functions are performed by output unit. Output unit के द्वारा क्या क्या काम किया जाता है वो देख लेते हैं। तो ये एक्सेप्ट करता है डेटा को, प्रोसेस प्रोसेसिंग के बाद रिजल्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, कोडेड फॉर्म में, ताकि हम क्या कर सकें, इस जो भी रिजल्ट है उसको आराम से पढ़ सकें। तो देखिए इनपुट यूनिट ऐसे कोड में लैंग्वेज को ब्रेक कर रहा था कि computer पढ़ सके, लेकिन आउटपुट यूनिट ऐसे कन्वर्ट करता है डेटा को ताकि हम पढ़ सके, क्योंकि पढ़ सके, क्योंकि आउटपुट यूनिट का काम है हमें डेटा देना। उसके बाद है it converts these coded results to human acceptable. तो अभी अभी हमने बात की कि ह्यूमन एक्सेप्टेबल फॉर्म में होना चाहिए, यानी कि ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में होना चाहिए ताकि ह्यूमन पढ़ सके, उसको इंसान पढ़ सके। उसके बाद ये कन्वर्टेड रिजल्ट को आउटसाइड वर्ल्ड को दे देता है। तो बस इतना काम है आउटपुट यूनिट का। क्लियर है? आई होप आपको समझ में आया होगा इनपुट और आउटपुट दोनों का काम। एक बार फिर से देख लेते हैं। इनपुट का काम है डेटा को लेना और आउटपुट का काम है रिजल्ट को हमें प्रोवाइड कराना। और वो वो कैसे प्रोवाइड करा सकता है? किसी भी फॉर्म में करा सकता है, टेक्स्ट के फॉर्म में हो सकता है, ऑडियो के फॉर्म में हो सकता है, वीडियो के फॉर्म में हो सकता है, कैसे भी हो सकता है। क्लियर है? चलिए अब बात कर लेते हैं स्टोरेज यूनिट की। स्टोरेज नाम से ही पता चल रहा है जहाँ पे चीज़ें स्टोर होती हैं। तो ये क्या करती है काम, ये मिडल मैन की तरह काम करती है। इनपुट यूनिट जो भी चीज़ें इसको देती है ना, वो प्रोसेसिंग से पहले इसी के पास रहती है, उसके बाद प्रोसेसिंग होता है और अगेन प्रोसेसिंग होने के बाद जो आउटपुट रिजल्ट होता है वो अगेन स्टोरेज में सेव हो जाता है। तो देखिए इनपुट का यानी कि रॉ मटेरियल भी स्टोरेज में सेव्ड है और आउटपुट रिजल्ट भी स्टोरेज में सेव्ड है। तो जिस तरीके से आप computer में कुछ डालते हो, आपने कुछ डाला यानी कि आप पावर पॉइंट बना रहे हो प्रेजेंटेशन, ठीक है, तो आपने एड, एडिट करना शुरू किया, बनाना शुरू किया, तो आपने चीज़ें उस वहाँ पे डाली और एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आपने तैयार कर लिया और उसको अभी उसी फॉर्म में छोड़ दिया, ठीक है, तो वो सेव रहेगा आपके स्टोरेज में। लेकिन आपने क्या किया, उस पावर पॉइंट से पीडीएफ में कन्वर्ट कर लिया उसको, तो भी वो आउटपुट हो गया ना, तो आउटपुट भी कहाँ रहेगा, स्टोरेज में ही रहेगा। तो आप यहाँ से इस एग्जाम्पल से समझ सकते हो कि चाहे वो रॉ फॉर्म में कोई डेटा हो या फिर final acceptable human acceptable form में हो, वो दोनों को के दोनों कहाँ पे रहेंगे स्टोर आपके, दोनों के दोनों स्टोरेज में स्टोर रहते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बात कर लेते हैं अब। जैसे एग्जाम्पल क्या हो गया स्टोरेज यूनिट का, तो जो आपको रैम हो गया ना, रोम हो गया, ये सारे के सारे मेमोरी कार्ड्स, ये सब स्टोरेज के एग्जाम्पल्स है। हार्ड ड्राइव वगैरह ये सब स्टोरेज के एग्जाम्पल्स है। नेक्स्ट है CPU, central processing unit, a very important component of the computer. बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है और सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इसके एब्रीविएशन से, माफ करिए, इसके एब्रीविएशन से पूछ लिया जाता है कि cpu का पूरा नाम बता दीजिए आप, बस इतना पूछ लिया जाता है। तो cpu का पूरा नाम सबसे पहले आपको याद रखना है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या नाम होता है? Central processing unit. इसका काम क्या होता है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट दो चीज़ों से मिलके बना है। ये एक तो इसमें आ जाता है alu यानी कि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, और दूसरा इसमें है cu यानी कि control unit. तो मेन जो यूनिट यूनिट होता है cpu के अंदर, computer के अंदर, वो होता है cpu, ठीक है। ये यूनिट रिस्पॉन्सिबल होता है जितने भी इवेंट्स होते हैं ना इनसाइड द computer, यानी कि जितनी भी जितने भी काम होते हैं computer के अंदर, उन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, तो यही होता है cpu। ये कंट्रोल करता है इंटरनल और एक्सटर्नल डिवाइसेस को, ठीक है। इंटरनल डिवाइसेस देखिए अरिथमेटिक और लॉजिक ऑपरेशन के थ्रू ये क्या करता है, चीज़ों को कंट्रोल करता है। उसके अलावा देखिए कुछ इंस्ट्रक्शंस इसमें फीड होते हैं पहले से ही, ठीक है, सॉरी फेड होते हैं, तो उस इंस्ट्रक्शंस को कहते हैं हार्ड वायर्ड, ठीक है। cpu आ, क्या करता है और डिटरमाइन करता है मशीन लैंग्वेज को cpu के लिए, सॉरी हार्ड वायर्ड जो होता है ये डिटरमाइन करता है लैंग्वेज cpu के लिए, ताकि cpu प्रोसेसिंग का काम अच्छे से कर पाए।
जितना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपका इंस्ट्रक्शन होगा cpu के अंदर, ठीक है, आपका cpu उतना ही स्लो वर्क करेगा, ठीक है। इसको हम और भी किसी एग्जांपल से समझ सकते हैं। जितना इजी क्वेश्चन मैथ्स का आपको दिया जाता है आप उतना जल्दी उसको सॉल्व कर लेते हो, लेकिन जितना कॉम्प्लिकेटेड आपको क्वेश्चन दिया जाता है टाइम आप ज़्यादा लेते हो। तो सेम उसी तक, क्योंकि आपका ब्रेन ना उस तरीके से सोचने लग जाता है, तो ब्रेन को ईजी चीज़ें जल्दी समझ में आती है और टफ चीज़ें चीज़ों को सॉल्व करने में टाइम लगता है। सेम उसी प्रकार से cpu भी टाइम लेता है, इसीलिए cpu को क्या कहा जाता है? cpu को कहा जाता है ब्रेन ऑफ द computer. क्या कहा जाता है? Brain of the computer. Very important statement, इसको याद रखिएगा। उसके अलावा अगर बात करें, देखिए और क्या-क्या चीज़ें हम cpu में पढ़ सकते हैं कि ब्रेन ऑफ द computer को कहा जाता है। जिस तरीके से ह्यूमन बॉडी में जितने भी मेजर डिसीजंस होते हैं ना <clears throat> वो लिए जाते हैं किसके द्वारा? ब्रेन के द्वारा। उसी तरीके से <clears throat> computer में जितने भी मेजर डिसीजंस होते हैं वो सब के सब लिए जाते हैं किसके द्वारा? cpu के द्वारा। कैलकुलेशन वगैरह सबका काम किया जाता है cpu के द्वारा, इसीलिए इसे कहते हैं brain of the computer system. चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है ALU, arithmetic logic unit. ALU की अगर बात करें तो ये computer सिस्टम ही एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे एक्चुअल प्रोसेसिंग का काम होता है cpu के अंदर, ठीक है। तो जितने भी कैलकुलेशंस होते हैं ना computer में, वो सारे के सारे computer सॉरी वो सारे के सारे कैलकुलेशंस किसके द्वारा किए जाते हैं? alu के द्वारा किए जाते हैं। क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि alu किसका पार्ट होता है? cpu का पार्ट होता है। तो cpu में सारी प्रोसेसिंग होती है, लेकिन उस उसको भी स्पेसिफिकली कौन करता है? कैलकुलेशंस के काम को करता है ALU, arithmetic logic unit. जितने भी डेटा और जितने भी इंस्ट्रक्शन स्टोर होते हैं प्राइमरी स्टोरेज में, ठीक है, वो ट्रांसफ़र किया जाता है alu में और वहाँ पे प्रोसेसिंग होती है और फाइनली वो वापस अगेन आ जाता है कहाँ पे? आउटपुट बनने के बाद आ जाता है स्टोरेज में। तो इतना I hope आपको समझ में आ गया होगा। alu में काम कैसा होता है? बेसिकली एडिशन का, सब्ट्रैक्शन का, मल्टीप्लिकेशन का, ये तो हो गया आपका अरिथमेटिक ऑपरेशंस, ठीक है। उसके अलावा जितने भी कंपेरेबल नंबर्स होते हैं, जितने भी कंपेरेबल फंक्शंस होते हैं, जैसे less than, equal, greater than, ये सारा का सारा काम के कहाँ पे होता है? alu में होता है। अब बात करते हैं control unit की। ये भी एक पार्ट है किसका? cpu का। तो control unit क्या करता है? ये डायरेक्ट करता है और कंट्रोल करता है, यानी कि निर्देश देता है और कंट्रोल करता है किनको? जितने भी एक्सटर्नल डिवाइसेस है ना, उनको ये कंट्रोल करने का काम करता है। एक्सटर्नल डिवाइसेस में क्या क्या होगा? जो भी आपके computer में लगे होते हैं डिवाइसेस अलग से, उनको कंट्रोल करने का काम होता है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और यहाँ पे दिया हुआ है, रजिस्टर। रजिस्टर क्या होता है? तो देखिए, एक computer में रजिस्टर एक स्मॉल सेट ऑफ डेटा होता है ठीक है, जो कि computer प्रोसेसर का एक पार्ट होता है। और इसमें क्या-क्या चीज़ें होती है, तो इसमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं, स्टोरेज का एड्रेस होता है, किसी भी तरीके का डेटा हो गया जैसे बिट सीक्वेंस या इंडिविजुअल कैरेक्टर, ये सब का सब स्टोर होता है रजिस्टर में। तो जिस तरीके से आप अपने चीज़ों को याद रखने के लिए रजिस्टर मेंटेन करते हो ना, तो computer भी ये चीज़ करता है, इसीलिए computer में भी इसका नाम क्या है, रजिस्टर है। उसके बाद input devices, चलिए तो अभी हमने अभी तक हमने देखा स्टोरेज इन स्टोरेज यूनिट क्या होता है, इसका काम क्या है, इनपुट यूनिट का काम क्या है, आउटपुट यूनिट का काम क्या है, cpu का काम क्या है, alu और cu। अब हम बात करेंगे इनपुट डिवाइसेस की। इनपुट यूनिट तो हमने देख लिया, लेकिन भाई इनपुट करने के लिए, ठीक है, computer में चीज़ों को एंटर कराने के लिए कुछ डिवाइसेस तो होती है ना, जिसके थ्रू हम computer में चीज़ों को फीड करते हैं, एंटर करते हैं। तो देखिए input device का काम अब आ जाता है इसको करने के लिए। तो input device क्या होता है, एक डिवाइस होता है जिसके मदद से हम डेटा को एंटर करते हैं computer में, बहुत ही सिंपल वर्ड्स में अगर समझे तो। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, एक एक करके समझते हैं। पहला है कीबोर्ड। कीबोर्ड के थ्रू क्या करते हैं, कीबोर्ड एक बहुत ही कॉमन और पॉपुलर input device है, इसके थ्रू हम चीज़ों को टाइप करते हैं, ठीक है, कहाँ पे, computer के अंदर में। पहले के टाइम पे टाइपराइटर यूज़ किया जाता था टाइप करने के लिए, लेकिन अब अलग-अलग तरीके के कीबोर्ड्स आ गए हैं, ठीक है, लेकिन अभी भी बहुत सारी जगहों पे टाइपराइटर यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं आगे। ये देखिए कीबोर्ड का आपको मैंने यहाँ पे तस्वीर भी लगा रखी है, फ़ोटो लगा रखी है, ताकि आपको जो भी चीज़ें मैं बताऊँ आसानी से समझ में आ जाए। कीबोर्ड के कुछ कीज़ होते हैं कीबोर्ड में, उन कीज़ को हम देखेंगे। सबसे पहला आता है टाइपिंग कीज़। अगर आपके पास कीबोर्ड है तो आप कीबोर्ड अपने सामने रखिए और उसको देखने की कोशिश कीजिए। ये जो कीज़ होते हैं ना, टाइपिंग कीज़ होते हैं, ये ए टू जेड तक होते हैं और ज़ीरो टेन ज़ीरो टू नाइन तक होते हैं। यानी कि ए टू जेड तक हम लेटर्स को टाइप कर सकते हैं इसके थ्रू टाइपिंग कीज़ के मदद से, और ज़ीरो टू नाइन से हम क्या कर सकते हैं, जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं उनको टाइप कर सकते हैं। तो अगर आप गौर से देखें तो ये देखिए वन टू थ्री, कीबोर्ड में देखिए five six seven eight nine, ये आपका हो गया क्या, ये हो गया टाइपिंग कीज़। उसके अलावा ए बी सी डी वगैरह जो है ना, ये सब ये सब आपका हो गया टाइपिंग कीज़। अब और क्या आता है कीबोर्ड में, उसके बाद आता है फंक्शन की, sorry numeric keypad. Numeric keypad क्या होता है, it is used to enter numeric data और cursor movement, it has a set of seventeen keys, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, सत्रह कीज़ आपके होंगे जो न्यूमेरिक डेटा के होंगे। जैसे आप यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे ये आपका हो गया न्यूमेरिक कीज़, ठीक है। उसके अलावा फंक्शन कीज़ जो आपका F one, F F two, F three है, ये सब क्या है, ये फंक्शन कीज़ कहलाते हैं। और ये होता है एक, ये आ, सबसे ऊपर these are arranged in row along the top of the keyboard. तो यहाँ पे आप अगर देखें तो यहाँ पे आपको फंक्शन कीज़ मिल जाएंगे, ठीक है, ऊपर के रो में फंक्शन कीज़ मिल जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा अच्छा, जितने भी फंक्शन कीज़ है ना उन सब के अलग-अलग यूनिक मतलब होता है और स्पेशल यूज़ के लिए, स्पेशल पर्पज़ के लिए इसको यूज़ किया जाता है। उसके अलावा कंट्रोल कीज़ की बात करें तो कंट्रोल कीज़ में क्या-क्या आ जाएगा, जैसे आपका हो गया, आ, पहले तो आ जाएंगे चार डायरेक्शनल एरो कीज़, जैसे ये देख लीजिए, ये चार डायरेक्शनल एरो कीज़ हो गए, ये आपके फंक किस में आते हैं, कंट्रोल कीज़ में आते हैं। उसके अलावा एंड हो गया, यहाँ पे ऊपर आपका एंड आएगा, डिलीट आएगा, ठीक है। उसके अलावा इंसर्ट आएगा, पेज अप पेज डाउन आएगा, ये सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा कंट्रोल, ऑल्टरनेट या एस्केप, ई एस सी, ये सब देखने को, ये देखिए ऑल्ट, ऑल्ट, ठीक है। उसके अलावा ये सब हो गया, ये सब आपको मिल जाएगा कहाँ पे देखने के लिए, कंट्रोल कीज़ में। उसके अलावा कुछ स्पेशल पर्पस कीज़ भी आते हैं, जैसे कीबोर्ड में हो गया आपका शिफ्ट हो गया, शिफ्ट स्पेशल पर्पस है, है ना, शिफ्ट हो गया। उसके अलावा कैप्स लॉक हो गया, नम लॉक हो गया, स्पेस बार, टैब और प्रिंट स्क्रीन, ये सब क्या है, स्पेशल पर्पस यूज़ में आया जाता है। तो जैसे शिफ्ट प्लस ए करके आप क्या, सॉरी कंट्रोल नहीं, शिफ्ट से आप क्या कर लेते हो, आ, जैसे दो नंबर है यहाँ पे, हैश एट द रेट और एक और थ्री और एट द रेट एक ही जगह पे होता है, तो आप उसको क्या कर लेते हो, शिफ्ट की मदद से एट द रेट लिख लेते हो। तो कुछ स्पेशल पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कितने टाइप के कीज़ होते हैं और वो कौन-कौन से हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट माउस की। माउस भी एक input device है। तो माउस एक कर्सर कंट्रोल कर्सर कंट्रोल डिवाइस हो, होता है। जब आप माउस पे हाथ रख करके उसको स्क्रॉल करते हो तो आपके computer स्क्रीन पे कर्सर घूमता हुआ दिखाई देता है। तो माउस एक कर्सर control unit होता है और ये पॉइंट करता है और ड्रॉप करता है चीज़ों को computer में, ठीक है। It is a pointing and drop device, okay. इसका साइज़ जो है ये ठीक ठाक होता है और हथेली पे ये फिट हो जाता है, इतना मतलब इतना ऐसा साइज़ होता है कि हथेली के अंदर आ जाता है। उसके अलावा अगर बात करें तो ये क्या करता है, मूवमेंट कर, कराता है, मूवमेंट सॉरी मूवमेंट को सेंस करता है और सिग्नल भेजता है cpu को, ठीक है, और जितने भी बटन्स हैं उनको भेजता है। उसके अलावा माउस के भी अलग-अलग टाइप आपके आ जाते हैं। जैसे अब आ गया जॉयस्टिक, ठीक है। जॉयस्टिक क्या है, जॉयस्टिक भी एक input device ही है, लेकिन इसका यूज़ क्या है, ये भी एक माउस की तरह ही काम करता है, लेकिन और ये एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है, लेकिन इसका थोड़ा सा जो है फंक्शन वो थोड़ा सा अलग है। जैसे ये यूज़ कहाँ किया जाता है, तो ये यूज़ किया जाता है computer एडेड डिज़ाइनिंग जहाँ पे होती है ना वहाँ पे यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ computer गेम्स को खेलने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और ये आपका, ये है आपका क्या आ, इमेज किसका, जॉयस्टिक का, तो आप इसको याद रखिएगा। अब इसमें क्या क्या चीज़ें होती है, इसमें लगा होता है क्या, एक स्टिक जैसे, देखिए ये देखिए ये स्टिक जैसा एक स्ट्रक्चर लगा है, जिसमें स्फेरिकल बॉल्स लगे होते हैं। यहाँ पे देखिए स्फेरिकल बॉल लगा है, ये ये रहा, नीचे लगा होता है। और लोअर स्फेरिकल बॉल क्या करता है, मूव करता है सॉकेट में। ये सॉकेट है, उसके अंदर लोअर स्फेरिकल बॉल है और इसको घूमता है। अब इसको जैसे it is just like a gear, ठीक है, जैसा गियर आपका होता है ना कार्स में, वैसा ही ये देखने को मिलेगा। तो ये एक जॉयस्टिक है और ये भी एक input device है। आगे बात करते हैं लाइट पेन की। तो इसका फंक्शन तो बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, देख के ही पता चल जाएगा। computer में चीज़ों को, ये भी माउस की तरह ही काम करता है, ठीक है, पॉइंटिंग डिवाइस ही है, लेकिन यहाँ से आप लिख सकते हो कुछ, ठीक है, आ, किसके मदद से, इस लाइट पेन की मदद से। उसके बाद अब बात करते हैं नेक्स्ट input device की, ट्रैक बॉल। तो ट्रैक बॉल का आप सोचोगे कि यहाँ पे दो दो तरीके के इमेज क्यों लगाए गए हैं, तो देखिए भैया होता क्या है कि ट्रैक बॉल के बहुत सारे अलग अलग टाइप्स के ट्रैक बॉल आते हैं और अलग अलग शेप्स के ट्रैक बॉल आते हैं, ठीक है। लॉन्ग आता है और राउंड शेप में आता है, उसके अलावा रेक्टेंगल शेप में आता है, तो अलग अलग शेप में ये मिलता है। इसलिए मैंने दो इमेजेस यहाँ पे लगा दिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो। लेकिन इसका स्पेशलिटी क्या है, स्पेसिफिक चीज़ क्या है, तो ये देखिए ट्रैक बॉल में ना एक बॉल लगा होगा, आपको ऊपर देखने से पता चल जाएगा, ठीक है, जो कि हाफ इंसर्टेड होता है किसके अंदर, इस सॉकेट के अंदर हाफ इंसर्टेड होता है। माफ़ करिएगा, बार बार मैसेजेस आ रहे हैं, एक बार मुझे इसको डाल लेने दीजिए फ्लाइट मोड पे। चलिए अब सही है, ठीक है। तो ये लगा होता है बॉल्स, इसको कहते हैं सॉकेट बॉल्स, और ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है। अब बात करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है input device स्कैनर। अब देखिए जैसे आपको आपके लैपटॉप में या computer में, देखिए बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेते हैं। जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे होते हो तो आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होता है एग्जामिनेशन फॉर्म भरते टाइम पे। तो आपको कहता है कि स्कैंड फोटोकॉपी चाहिए, यानी कि स्कैंड फोटोग्राफ ही हम एक्सेप्ट करेंगे। तो स्कैन करने का क्या मतलब है, स्कैन करके आप चीज़ों को डिजिटल फॉर्म में ला सकते हो और उसको भेज सकते हो computer में। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एक डिवाइस की, स्कैनिंग डिवाइस की, जिसको कहते हैं स्कैनर। तो स्कैनर का यही काम होता है, चीज़ों को स्कैन करना, ठीक है। इसको फोटोकॉपी मशीन से कंफ्यूज मत कर लीजिएगा, ये स्कैनर मशीन है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, सॉरी नेक्स्ट input device की। तो वो आ जाता है टच स्क्रीन। तो अगर आपको टाइप करने का मन नहीं हो रहा है, आप सोच रहे हो कि जैसे फ़ोन को टच करते हैं ना और सारा काम हो जाता है स्क्रीन टच से, वैसे computer को भी करना चाहते हो, तो इसके लिए एक डिवाइस आता है स्क्रीन टच, टच स्क्रीन। इसके मदद से आप क्या कर सकते हो, input device है, बस टच के मदद से ही चीज़ों को एंटर करा सकते हो computer में। चलिए, जैसे जूमिंग वगैरह काम भी हो सकता है इसमें। नेक्स्ट input device की बात करें तो आ जाता है डिजिटाइज़र। डिजिटाइज़र भी एक लाइट पेन की तरह ही काम करता है, लेकिन लाइट पेन में आप क्या है, डिजिटाइज़र में क्या है थोड़ा सा स्पेशलिटी इसका क्या है कि आपको कुछ ड्रॉ करना है, जैसे कोई पिक्चर क्रिएट करना है, इसके लिए आप यूज़ करते हो डिजिटाइज़र का, ठीक है। तो ये डिजिटाइज़र का फ़ोटो है, आप इसको देख लीजिए। नेक्स्ट input device है magnetic ink card reader, M I C R. पूरा नाम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। Magnetic ink card reader, M I C R का पूरा नाम क्या है, एब्रीविएशन क्या है, तो आपसे पूछ लेगा एग्जाम में। तो इसका क्या बताएंगे आप, मैग्नेटिक इंक कार्ड रीडर। इसका यूज़ कहाँ पे होता है, तो ये एक input device है, लेकिन इसका यूज़ कहाँ होता है, जैसे बैंक्स हो गया, बैंक में इसका मेनली यूज़ किया जाता है। क्यों? जब आप अपने चेकबुक पे देखोगे ना तो नीचे की तरफ एक लाइन आपको दिखेगी जहाँ पे ये नंबर्स होता है, कुछ कोड्स होते हैं, इसको कहते हैं M I C R line, magnetic ink card. यहाँ पे कुछ कोड्स होते हैं जिसको देखिए computer होता क्या है, बैंक में बहुत सारे चेक्स आते हैं एक दिन में, है ना, बहुत सारे लोग चेक्स जमा करते हैं। तो बैंक का काम आसान करने के लिए इस input device को बनाया गया है, क्योंकि मैनुअली काम करने से बहुत टाइम लग जाए लेकिन लग जाएगा, लेकिन इस डिवाइस की मदद से काम करने के लिए क्या हो जाता है कि जैसे जितने भी चेक्स प्रिंट करने हैं ना वहाँ पे बैंक में, वो आसानी से वो उसको क्या कर लेगा, स्कैन कर लेगा, तो इसीलिए रीड कर लेगा, इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है एम आई सी आर का। नेक्स्ट है ऑप्टिकल कार्ड रीडर का। ऑप्टिकल कार्ड रीडर का क्या मतलब है, तो जैसे आपके पास एक पेज है और आप उसके वर्ड को बिना टाइप किए क्या करना चाहते हो, स्कैन करके अपने computer में इनपुट एंटर कराना चाहते हो, फीड करना चाहते हो, तो इसके लिए एक डिवाइस आता है जिसको कहते हैं ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, ओ सी आर, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। तो ये बस ऐसे इस तरीके का एक पेन होता है, इसको आप कैरेक्टर्स पर घुमाते रहिए और वो चीज़ों को पढ़ करके आपके computer में फीड कर देगा, तो इसलिए यूज़ किया जाता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर का। उसके बाद आता है ओ एम आर। तो ये इससे तो सारे लोग मुझे लगता है कि वाकिफ़ होंगे, सबको पता होगा ओ, ओ एम आर क्या होता है। O M R optical mark recognition या ऑप्टिकल मार्क रीडर्स को कहते हैं। इसका काम क्या होता है, खास करके एग्जाम्स में इसका काम लिया जाता है। ओ, ओ एम आर शीट्स होते हैं ना जिसमें हम अपने आंसर्स लिखते हैं, तो उसको रीड करने के लिए क्या किया जाता है, ओ एम आर मशीन का, ओ एम आर का यूज़ किया जाता है। तो ये भी एक input device है। ओ एम आर आपको बता, ओ एम आर में पहले से इंफॉर्मेशन फीड कर दी गई होती है कि देखो एक का ये होगा, दो का बी होगा, इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पे फीड कर दी जाती है ओ एम आर में। और जब ये देखता है कि जो इंस्ट्रक्शंस इसको मिले हैं उस इंस्ट्रक्शंस पे आपने क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं और ओ एम आर शीट भरा है बिल्कुल करेक्टली, तो आपको उसी तरीके से ये मार्क्स देने का काम करती है। तो ओ एम आर का क्या काम है ये आपको पता चल गया, और ये भी एक input device है। नेक्स्ट है S C R, S C R का क्या काम है? स्मार्ट कार्ड रीडर्स। तो आजकल हर एक काम करने के लिए कैश ट्रांजैक्शंस बहुत कम हो गया है और हर लोगों के पास स्मार्ट कार्ड्स हैं, तो स्मार्ट कार्ड्स को रीड करने के लिए इस मशीन का यूज़ किया जाता है, डिवाइस का, जिसका नाम है S C R smart card readers. इसका नाम याद रखिएगा, एब्रीविएशन ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है बार कोड रीडर्स। तो जब आप मॉल्स वगैरह में जाते हो शॉपिंग करने के लिए, तो जब आप सामान लेकर के बिलिंग काउंटर पे जाते हैं तो वहाँ पे वो कुछ इस तरीके के मशीन से आपके बार कोड को स्कैन करता है। तो इसको करने से फ़ायदा क्या होता है? तो जब वो बार कोड को स्कैन करता है ना, तो उसका प्राइस क्या है, आ, उसका प्राइस क्या है, साइज़ क्या है, जितने भी इन्फॉर्मेशन है ना, वो सारा कुछ उस बार को, बार कोड के माध्यम से उसको पता चल जाता है, उसके computer स्क्रीन पे आ जाता है, कितना डिस्काउंट मिलने वाला है, ये सब आपको उसको पता चल जाता है। इसीलिए बार कोड रीडर का वो इस्तेमाल करता है। ये एक यूनिक कोड होता है, हर प्रोडक्ट का अलग अलग बार कोड होगा। नेक्स्ट है माइक्रोफोन। तो ये भी input device है। किस तरीके से? जब आप को टाइप करने का मन नहीं करता है ना हाथ से, तो आप कहते हो कि वॉइस टाइपिंग कर लेते हैं। तो वॉइस टाइपिंग के लिए आप बोलते हो और computer उसको रिकॉग्नाइज करके टाइप करता जाता है। तो माइक्रो, या फिर आप कभी सिंगिंग करते हो या फिर कहीं किसी मीटिंग में माइक के थ्रू बोल रहे होते हो या फिर किसी पॉलिटिकल पार्टी में लीडर बोल रहा होता है, तो वो जो माइक है ना आपकी आवाज़ को कैच करके सिस्टम में पहुंचा पहुंचाता है। तो क्योंकि एक्सटर्नल एक्सटर्नल वर्ल्ड के चीज़ों को ये मशीन में भेज रहा है ना, इसीलिए माइक क्या कहलाएगा, माइक आपका input device कहलाएगा। वहीं पे अगर बात करें लाउड स्पीकर की, तो लाउड स्पीकर आवाज़ को बाहर की तरफ भेजता है, तो वो output device होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है वेबकैम। वेबकैम का भी सेम का, सेम काम है, आपके तस्वीर को, आपके वीडियो को computer सिस्टम में फीड करता है, computer सिस्टम के अंदर भेजता है, प्रवेश करने देता है। इसीलिए वेबकैम भी हमारा क्या हो जाएगा, वेबकैम भी हमारा input device हो जाएगा। यहाँ पे हमारा input device ख़त्म हो जाता है। output device के तरफ बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन कि आपको हमारे इंस्टाग्राम पे जा कर के, फेसबुक पेज पे जा कर के, टेलीग्राम पे जा कर के ज्वाइन कर लेना है, इंस्टा और फेसबुक को फॉलो कर लेना है। साथ ही साथ चैनल को अगर अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। टेलीग्राम का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है at the rate N C R T underscore G O V underscore J O B. उसके अलावा फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे तो हम है ही NCERT zone के नाम से, और फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी at the rate N C R zone के, ना, के नाम से आप हमें ढूंढ सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं output डिवाइसेस की। तो अब बात आती है output डिवाइसेस की। output डिवाइसेस का क्या मतलब है? चीज़ों को, इन्फॉर्मेशन को हम तक भेजता है। ठीक है, इनपुट का काम था लेने का, अब आउटपुट क्या करेगा, देने का काम करेगा। तो जैसे मॉनिटर हो गया, मॉनिटर पे आपका वीडियो दिखाई देता है, फोटोज़ दिखाई दे देते हैं, तो ये सब क्या है, output device होंगे। मॉनिटर्स की अगर बात करें तो दो तरीके के मॉनिटर्स होते हैं, एक होता है कैथोड रे ट्यूब और एक होता है फ्लैट पैनल डिस्प्ले। दोनों में अंतर क्या है? तो कैथोड रे ट्यूब में एक कैथोड रे ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता है जो कि पीछे की तरफ से लंबा होता है, मैं आपको आगे फ़ोटो दिखाऊंगा। और फ्लैट पैनल डिस्प्ले का मतलब है कि फ्लैट आपको बिल्कुल होता है।
देखिए कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर इस तरीके का कुछ होता है। ये पीछे से आपको ये उभर उभरा हुआ दिखाई दे रहा है, यही है कैथोड रे। ये इस, क्योंकि इसमें ये लगा होता है, कैथोड रे ट्यूब लगा होता है, ठीक है, इसीलिए कैथोड। पुराने जो आप जाओगे ना या फिर किसी सरकारी दफ्तर में जाओगे तो आपको ऐसे सिस्टम देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इसका क्या होता था, चीज़ों को तो बहुत अच्छे से दिखाता था, एक बार में 80 कैरेक्टर्स को डिस्प्ले कर सकता था हॉरिजॉन्टली और 25 को कर सकता था वर्टिकली। लेकिन इसकी इसका एक डिसएडवांटेज था कि ये लार्ज होता था साइज़ में और इसको काफ़ी ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ती थी, पावर कंजम्पशन ज़्यादा था इसका, ठीक है। तो इससे ओवरकम करने के लिए ना आगे हमारा फ्लैट पैनल डिस्प्ले मॉनिटर, तो ये कुछ इस तरीके का दिखाई पड़ता है, काफ़ी सुंदर दिखाई देता है दिखने में, ठीक है। फ्लैट पैनल डिस्प्ले, इसके भी दो अलग अलग टाइप्स आ गए हैं, जैसे एक एलईडी आ गया है अभी जो रिसेंटली चल रहा है वो एलईडी चल रहा है, उससे पहले जो आया था एलसीडी चल रहा, एलसीडी था, तो एलसीडी भी ज़्यादा, तो एलईडी के मुकाबले ज़्यादा पावर लेता था, तो अब लोग क्या किसको प्रेफर करते हैं, एलईडी को प्रेफर करते हैं। अब बात करते हैं प्रिंटर्स की। अच्छा चलिए आपको ना मैं एक होमवर्क देता हूँ, आपको एलईडी का और एलसीडी का, इन दोनों का एब्रीवेशन क्या होगा ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलिए नेक्स्ट है प्रिंटर। अगर प्रिंटर की बात करें तो ये भी output device है। क्यों? क्योंकि ये भी हमें ना प्रिंट करके चीज़ों को बाहर की तरफ देता है, हमें देता है आउटपुट एज अ आउटपुट। तो ये भी क्या है, प्रिंटर भी output device है। इसके दो टाइप्स आपको देखने को मिलते हैं प्रिंटर्स के, पहला है इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो बात कर लेते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है। ऐसे प्रिंटर जो कि कैरेक्टर को जो स्ट्राइक करते हैं अगेंस्ट अ रिबन, मतलब इसमें एक रिबन लगा होता है जिसके थ्रू ये चीज़ों को स्ट्राइक करके प्रिंट करते हैं, ठीक है, पेपर पे, इसको कहते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर, है ना। और ये लो कॉस्ट के होते हैं और बल्क प्रिंटिंग के लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको प्रिंटिंग करनी है तो ये यूज़फुल होते हैं। उसके बाद आता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का। अच्छा पहले इम्पैक्ट प्रिंटर की बात कर लेते हैं। तो इम्पैक्ट प्रिंटर के और भी कुछ टाइप्स हैं, ठीक है, जैसे हो गया कैरेक्टर प्रिंटर और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो कैरेक्टर प्रिंट नहीं, कैरेक्टर प्रिंटर उसके बाद हम बाद में बात करेंगे, लाइन प्रिंटर होता है। कैरेक्टर प्रिंटर के भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, तो फिर से समझिए एक बार, कंफ्यूज मत होइए। पहला है इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इम्पैक्ट प्रिंटर हमें समझ में आ गया कि रिबन लगा होता है और उसको स्ट्राइक करके पेपर पे चीज़ें प्रिंट होती है। अब इम्पैक्ट प्रिंटर को इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो पहला पार्ट है कैरेक्टर प्रिंटर और देन कैरेक्टर प्रिंटर को फिर से दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर। तो इनको पहले समझते हैं। पहले इम्पैक्ट प्रिंटर में कैरेक्टर प्रिंटर के पार्ट को समझते हैं। कैरेक्टर प्रिंटर ऐसा प्रिंटर होता है जो कैरेक्टर एक बार में एक ही कैरेक्टर को टाइप करता है, सॉरी प्रिंट करता है, तो इसको कहते हैं कैरेक्टर प्रिंटर। अब कैरेक्टर प्रिंटर में पहला हो गया डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर प्रिंटर माने जाते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ठीक है।
और ये जो है लो कॉस्ट में आते हैं और ये जितने भी कैरेक्टर प्रिंट करते हैं ना, उनका पैटर्न डॉट्स की तरह दिखाई आपको देता है, जैसे, और इनमें कुछ मैट्रिक पिन्स लगे होते हैं, जैसे five into seven, seven into nine, nine into seven, nine into nine, इस तरीके के पेजेस पे ये प्रिंट करने का काम करते हैं। तो इसीलिए इसको डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहते हैं। ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, आप इसको देख लीजिए। ज़्यादा ये मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस ये पूछेगा कि प्रिंटर क्या है, output device है या input device है, तो बस आपको उतना ध्यान रखना है, बस ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि हमारे चैप्टर में दिया गया इसलिए हमें पढ़ना ज़रूरी है। डेजी व्हील की बात करें तो कुछ इस तरीके का प्रिंटर आपने देखा होगा। ये डेजी व्हील क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये देखिए ये डेजी के फूल की तरह दिखाई दे रहा है ना, फ्लावर की तरह दिखाई दे रहा है, और इसमें क्या लगा हुआ है, व्हील की तरह भी दिखाई दे रहा है, इसलिए इसको डेजी व्हील प्रिंटर कहते हैं। और इसमें चारों तरफ से ना पिन्स लगे होते हैं, जो कि क्या करता है, स्ट्राइक करता है पेपर पे और उसको प्रिंट करता है, इसीलिए ये एक इम्पैक्ट प्रिंटर भी है, है ना। चलिए अब आगे बात करते हैं लाइन प्रिंटर्स की। ये इम्पैक्ट प्रिंटर का दूसरा एक पार्ट है लाइन प्रिंटर। तो कैरेक्टर प्रिंटर एक बार में एक कैरेक्टर को प्रिंट करता था, लाइन प्रिंटर एक बार में एक पूरे लाइन को प्रिंट करेगा, ठीक है। अब लाइन प्रिंटर को भी कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, जैसे ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर। तो ड्रम प्रिंटर का ये है देखिए फोटो, और चेन प्रिंटर का ये है फोटो, तो दोनों आप देख लीजिए। ज़्यादा अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसको स्किप करेंगे, ठीक है। पता चला कंफ्यूज हो गए, तो बस इतना याद रखिएगा। ये बस कुछ फोटो देख करके आप इसको एक बार बस स्कैन कर लीजिए और कुछ नहीं करना है। याद आपको इंपॉर्टेंट चीज़ क्या रखनी है कि प्रिंटर क्या है, आउटपुट है या इनपुट है। नेक्स्ट आता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में ये चीज़ें रिबन वगैरह जो लगा था ना और स्ट्राइकिंग का काम हो रहा था वो नहीं होता है, विदाउट स्ट्राइकिंग यहाँ पे काम होता है, ठीक है। पेपर पे जैसे बस स्कैन करके प्रिंट कर दिया है ना। अच्छा खट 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 की आवाज़ नहीं आती है प्रिंटर इस इन प्रिंटर्स में, है ना। स्कैन किया और एक आवाज़ आएगी हल्की सी और प्रिंट हो गया। जैसे आजकल साइबर कैफ़े में जाओ ना आप करवाने, तो वहाँ पे इस तरीके के प्रिंटर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, या फिर पर्सनल यूज़ के लिए भी लोग इन इस तरीके के प्रिंटर का यूज़ करते हैं। तो ये हो गया लेज़र प्रिंटर। लेज़र लाइट की मदद से यहाँ पे प्रिंटिंग की जाती है। और ये इंक जेट प्रिंटर, यहाँ पे इंक लगाया जाता है क्योंकि यहाँ पे कलर प्रिंटिंग का काम किया जाता है इंक इंक जेट प्रिंटर में। तो ये दोनों का फोटो भी आप देख लीजिए। चलिए ये थे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स। नेक्स्ट है हेडफोन्स। हेडफोन्स भी हमारा output device है क्योंकि इसके थ्रू आवाज़ आती है, हम तक पहुंचती है, तो हेडफोन एक क्या है, output device है। नेक्स्ट है स्पीकर। स्पीकर भी output device है, क्यों? क्योंकि इसके थ्रू आवाज़ हम तक पहुंचती है, साउंड हम तक पहुंचती है। नेक्स्ट है प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर भी एक output device है, ठीक है, क्योंकि प्रोजेक्टर लाइट को एमिट करता है और उन लाइट के मदद से, उन रेज के मदद से जो वर्ड्स होते हैं ना वो वहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाते हैं, इसीलिए इसको क्या कहेंगे हम, इसको कहेंगे output device. अब यहाँ पे output device हमारा फिनिश हो जाता है।
अब कुछ इंपॉर्टेंट एक पॉइंट्स है उसको देख लेते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। तो एक्सटर्नल डिवाइस हो गया, जैसे प्रिंटर हो गया, कीबोर्ड हो गया और मॉड मॉडेम्स वगैरह हो गया ना, इनको कहा जाता है पेरिफेरल्स। ठीक है, computer में पेरिफेरल्स क्या होते हैं कोई पूछे तो आप क्या बताओगे, एक्सटर्नल डिवाइसेस जो लगे होते हैं ना computers में, उसको कहते हैं पेरिफेरल्स। उसके अलावा जितना ज़्यादा रेजोल्यूशन होगा मॉनिटर का, ठीक है, उसके पिक्सल्स उतने ही साथ होंगे, एक साथ होंगे, है ना। कैसे, जब आप किसी कम रेजोल्यूशन वाले पिक्चर को जूम करते हो ना तो वो क्या होता है, फट जाता है, क्योंकि उसके पिक्सल्स एक साथ नहीं रह पाते, वो अलग-अलग होने लगते हैं, इसलिए वो फट फटने लगता है। उसी तरीके से जब ज़्यादा रेजोल्यूशन होगा तो कितना ज़्यादा भी आप जूम करते हो तो फटता नहीं है। क्यों ऐसा क्यों होता है, क्योंकि उसके पिक्सल्स नहीं एक साथ बंधे होते हैं, इसीलिए। अब देखिए, जिस रेट से कोई स्कैनर स्कैनिंग करता है ना रिपीटेड फॉर्म में, उसको हम सीआरटी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, सीआरटी कहते हैं। उसके अलावा tail towards the user in the best position for operating the mouse. Mouse को ऑपरेट करने के लिए जो बेस्ट पोजीशन क्या होता है, तो जो टेल होना चाहिए ना वो यूज़र की तरफ होना चाहिए। ये एक नॉर्मल सी बात आपको बता रहा है और कुछ नहीं था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे इनपुट और output device ख़त्म होता है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात दिया गया है जो कि बस हमें ध्यान में रखना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी नहीं है, लेकिन जनरली जब आप, अगर आपके पास पीसी है और आप उसको ऑपरेट करते हो तो ये सब बात आपको पता होनी चाहिए। जैसे क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहला इंस्ट्रक्शन हमें दे रहा है कि मेंटेनिंग computer सिस्टम। आपके पास देखिए, जब आप किस कोई चीज़ अपने पास रखते हो ना तो उसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप उसको सही टाइम पे सही चीज़ उसके साथ नहीं करोगे ना, लाइक जैसे इंसान की बात कर लें तो इंसान सही समय से सोएगा नहीं, उठेगा नहीं, ब्रश नहीं करेगा, नहाएगा नहीं, तो वो बीमार पड़ने लगेगा। ठीक उसी प्रकार से computer को भी मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है, हैकर्स से बचाने के लिए, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से बचाने के लिए, बहुत सारी ऐसे जो भी थ्रेड्स हैं ना उनसे बचाने के लिए। तो computer को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मेंटेन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें हमें करनी पड़ेगी वो देख लेते हैं। तो जैसे बैकिंग अप, आपके जितने भी फाइल्स हैं ना ये सब आपको बैकअप करना करते रहना चाहिए time to time, hard drive वगैरह में। computer के एकदम भरना नहीं चाहिए, वरना वो धीरे धीरे ना हैंग होने लग जाता है। तो यही कह रहा है कि आपको बैकअप करना चाहिए टाइम टाइम पर अपने computer का, और चीज़ों को डिलीट करना चाहिए। यहाँ देख लीजिए डिलीटिंग फाइल्स, चीज़ों को बैकअप करिए एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में या एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड में, और जो भी फाइल्स है ना उसको डिलीट करते जाइए, क्योंकि बहुत ज़्यादा भर जाएगा ना तो आपका computer बहुत धीरे काम करने लगेगा, प्रोसेसिंग का काम बहुत धीरे हो जाएगा। नेक्स्ट है scanning your hard drive. Hard drive वगैरह को स्कैन करके रखिए, एकदम अप टू डेट रखा करिए, ठीक है। उसके अलावा Defragmenting your hard drive, hard drive को भी बहुत ज़्यादा मत भर दीजिए, है ना, टाइम टाइम पे उसमें से भी फालतू चीज़ों को हटाते रहिए, उसके अलावा डिफ्रैगमेंट करते रहिए। नेक्स्ट है clearing your cache, cookies and internet files. जो भी कैश फाइल्स डाउनलोड हो, हो जाते हैं ना अननेसेसरीली, जब आप कोई वेबसाइट खोलते हो और वहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस आते हैं कि we want to notify you या फिर we want to send you notifications, आपको क्लिक हो जाता है, येस पे क्लिक हो जाता है, तो आपको नोटिफिकेशंस भेजने लगता है और आपको पता नहीं चलता, और वो कैश फाइल ना धीरे धीरे आपके computer सिस्टम में स्टोर होता जाता है। तो यही कह रहा है कि जो भी कैश फाइल्स है ना, कुकीज़ वगैरह है, इसको आप क्या करते रहिए, टाइम टाइम पे खाते रहिए, यानी कि डिलीट करते रहिए अपने computer डिवाइस से। नेक्स्ट है ऑटोमेटिक अपडेटिंग। ऑटोमेटिक अपडेटिंग या तो आप लगा करके छोड़ दीजिए, है ना, आप में ऑप्शन आता है computer में कि ऑटोमेटिक अपडेटिंग, जब भी अपडेशन का काम होगा वो अपने आप कर लेगा, तो ये कर दीजिए। या फिर अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आप खुद से ही और उसको अपडेट करते रहिए टाइम टाइम पे। चेकिंग फॉर वायरसेस, टाइम से टाइम टाइम से आप चेक करते रहिए कि कोई वायरस, एक्सटर्नल वायरस, वायरस, वायरस तो नहीं घुस गया आपके computer सिस्टम में, कुछ मालवेयर तो नहीं आ गया है जिसकी वजह से आपका computer हैक हो सकता है, या फिर आपकी प्रोसेसिंग बहुत ही कम हो सकती है, या फिर आपका डेटा लीक हो सकता है, डेटा चोरी हो सकता है। तो ये सब देखते रहना चाहिए और जो एंटीवायरस है ना उसको ज़रूर अपलोड करके रखना चाहिए computer सिस्टम में। देखिए यहाँ पे आगे installing anti malware, spyware and adware, तो वही चीज़ है, आप क्या करिए अपने computer में ज़रूर रखिए एंटीवायरस ताकि वायरसेस से बच सके आप। सेटअप फायरवॉल, फायरवॉल जो है काफ़ी सिग्निफिकेंट होता है आपके computer को प्रोटेक्ट करने के लिए, थ्रेट से बचाने के लिए, हैकर से बचाने के लिए, वायरस या वॉर्म से बचाने के लिए, तो आपको फायरवॉल भी आप करके रख सकते हो सेट। उसके अलावा क्लीनिंग योर computer, computer को टाइम टाइम पे externally as well as internally आपको क्लीन करते रहना चाहिए, है ना। ऐसा नहीं कि धूल पड़ रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो आराम से उसको प्रॉपर मेंटेनेंस उसकी करते रहनी चाहिए। तो बस यहाँ पे हमारा सेकंड चैप्टर फिनिश होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा, अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो please do like to this video. उसके अलावा सब्सक्राइब नहीं किया है NCERT ZONE को तो प्लीज़ कर दीजिए सब्सक्राइब, कुछ नहीं जाता है आपका, तेरा कुछ नहीं जाता, हमरा थोड़ा फ़ायदा हो जाता, ठीक है। उसके अलावा कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.